नमस्कार दोस्तों, University Academy यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम एक नए सब्जेक्ट जिसका नाम है discrete structure and theory of logic, इस सब्जेक्ट का कंप्लीट वीडियो सीरीज हम लेके आने जा रहे हैं, जो कि आपके एकेडमिक पर्पस से और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्पस से दोनों से बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। हमारा जो Syllabus है वो यूनिक Syllabus हमने कस्टमाइज़ कर रखा है, जो कि ऑल ओवर इंडिया अलग अलग यूनिवर्सिटी अलग अलग कॉलेज का लगभग सारे टॉपिक जो है उसमें कवर हो जाएंगे। और आपको जो एकेडमिक है, जैसे यूनिट वन टू थ्री फोर फाइव सारे यूनिट होते हैं, हर यूनिट को हम टॉपिक वाइज एक एक चीज़ को डिटेल में कवर करेंगे। और साथ में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज नोट्स भी लेके आएंगे जो आपको लिए आपके लिए अवेलेबल होगा और आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम सब्जेक्ट देखेंगे सबसे पहले discrete structure and theory of logic. पहले हम इसके आज के क्लास में इंट्रोडक्टरी क्लास देखेंगे, ये सब्जेक्ट है क्या, हम क्यों पढ़ रहे हैं इसको, और इसका क्या आपके आगे के एजुकेशन में या आगे के कहीं इंडस्ट्री में क्या इसका कहीं पे यूज है, किस तरह से हम इसका यूज कर सकते हैं, उसके बारे में हम आज देखेंगे। और साथ में इसके Syllabus को डिस्कस करेंगे कि कौन सा Syllabus है, Syllabus के कौन कौन से टॉपिक है जो हम लेके आगे मूव करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, अगर नाम तो आपको नाम से समझ में आएगा कि यहाँ पे Discrete Structures और Theory of Logic, यहाँ पे दो अलग अलग टर्म हैं, दो अलग अलग आपस में एक, एक काफ़ी अपने आप में काफ़ी एक कॉम्प्लेक्स Syllabus है इसका, लेकिन यहाँ पे कंबाइन करके एक यूनिक Syllabus, यूनिक सब्जेक्ट का नाम बनाया गया है, जिसमें डिस्क्रीट स्ट्रक्चर के भी टॉपिक को आपको पढ़ना है और Theory of Logic को भी पढ़ना है। ठीक है, तो यहाँ पे दो पार्ट है। तो सबसे पहले हम डिस्क्रीट स्ट्रक्चर को समझेंगे, ये एक्चुअली होता क्या है और हम मैथ में यहाँ पे जो पढ़ रहे हैं इसका क्या एप्लीकेशन है हमारे किसी आगे के एजुकेशन में, आगे के कहीं भी कंपटीशन में। और इसके बाद हम Theory of Logic को भी इस तरह से समझेंगे। तो देखते हैं डिस्क्रीट स्ट्रक्चर। देखिए, डिस्क्रीट स्ट्रक्चर में सबसे पहला कीवर्ड है आपका डिस्क्रीट, इसके बाद आता है स्ट्रक्चर। तो डिस्क्रीट से क्या मीनिंग होता है? जनरली डिस्क्रीट मीनिंग होता है डिस्टिंग्विशेबल, ऐसा कोई आइटम जो डिस्टिंग्विशेबल है जिसको अलग अलग किया जा सके, उसी का मतलब होता है डिस्क्रीट। यहाँ पे समझने के लिए हम देखेंगे डेटा। सबसे पहले डेटा के देखें, डिस्क्रीट में समझेंगे कि क्या रोल है और कैसे आता है। तो यहाँ पे अगर हम डेटा देखें, डेटा मीन्स जब भी आप कोई सब्जेक्ट पढ़ते होंगे या कहीं पे कंप्यूटर सिस्टम की बात करते होंगे तो हर जगह इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट, हर जगह किस चीज़ का प्रोसेसिंग या होता है, डेटा का ही इनपुट होता है, डेटा ही प्रोसेस करता है, डेटा ही आउटपुट होता है। तो इसी डेटा को हम दो पार्ट में कैटेगराइज किए हैं। यहाँ पे एक पार्ट होता है डिस्क्रीट डेटा और दूसरा होता है कंटिन्यूअस डेटा। थ्रू आउट अगर हम टोटल जितने भी टाइप्स के डेटा होते हैं उन सबको अगर हम क्लासीफाई करें तो मेजर तरीके से दो पार्ट में डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस में डिवाइड होता है। यहीं से डिस्क्रीट निकल के आया कि इस जो डिस्क्रीट टाइप डेटा होगा इसके स्ट्रक्चर या ऑर्गेनाइजेशन को हम लेके चलेंगे Syllabus में, और दूसरा Theory of Logic को। तो समझिए डिस्क्रीट क्या है।
Generally discrete mean distinguishable data, या जिसको हम कह सकते हैं होल नंबर या फिर कैटेगरी। कोई होल नंबर हो या फिर कोई कैटेगरीज हो, उसको हम कह सकते हैं डिस्क्रीट डेटा। जैसे एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर लिखा हुआ है number of student in class, आपकी क्लास में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट हैं, ये क्या है, डिस्क्रीट डेटा है। जैसे आप कहते हैं 50, 60, तो ये डिस्क्रीट डेटा है, होल नंबर है। आप ऐसे नहीं कर सकते हैं कि 50.5 स्टूडेंट हैं, थर्टी, 31.3 स्टूडेंट है, ऐसे आप नहीं कर सकते क्योंकि वो होल नंबर की बात कर रहा था। डिस्क्रीट डेटा इस तरह से हो सकते हैं। दूसरा एग्जांपल ले सकते हैं number of car in the parking, किसी भी पार्किंग में कितने कार हैं, कितने पार्किंग अलाउड है, ये भी क्या होगा, डिस्क्रीट डेटा, क्योंकि वहां पे हम उसको ब्रेक नहीं कर सकते, उसको हम अगर हम उसको देखें तो नंबर में, होल नंबर में ही जाएगा। जैसे 10 कार पार्किंग, 20 कार पार्किंग, वो सब क्या होगा, डिस्क्रीट डेटा में। तीसरा एग्जाम्पल हो सकता है नंबर ऑफ डिपार्टमेंट। जैसे आप कॉलेज में होंगे तो अलग-अलग डिपार्टमेंट है, computer science, electrical, mechanical, civil, ऐसे कई सारे डिपार्टमेंट हैं। तो हर डिपार्टमेंट क्या है, अपने आप में एक individual whole number, whole category है, एक कैटेगरी है जो इसमें कि number of number of data हो सकते हैं। तो यहाँ पे डिपार्टमेंट को हम ब्रेक नहीं कर सकते, जैसे हम कहते हैं कि 1.5 department of C S, C S department, ऐसे नहीं कर सकते ना। तो मतलब एक डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, तीन डिपार्टमेंट, ऐसे हम काउंट करके कर सकते हैं। तो इसी को कहते हैं डिस्क्रीट डेटा। तो ओवरऑल जो सब्जेक्ट डेटा डिस्क्रीट स्ट्रक्चर है, ये केवल केवल किस टाइप डेटा पे काम करेगा, डिस्क्रीट डेटा पे। दूसरा होता है कंटिन्यूअस डेटा। कंटिन्यूअस डेटा में क्या होंगे, जैसे डेसिमल नंबर हो, मेजरमेंट हो, या फिर कोई स्केल हो, इस तरह का अगर कुछ होता है तो इसको हम कहते हैं कंटिन्यूअस डेटा। जैसे एग्जाम्पल तौर पे कोई रेंज हो, जैसे कोई रेंज दे दिया जाए कि, अ, एक से लेकर 100 के बीच में डेटा, तो नंबर सब डेटा हो सकता है, पॉइंट, पॉइंट में भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे हम कहते हैं हाइट ऑफ ए पर्सन, किसी पर्सन की हाइट क्या होगा, वहां पे ध्यान देखिए, अब डेसिमल में आ सकता है। जैसे हम लिखते हैं फा-, 5 फीट 5 इंच, तो क्या होगा यहाँ पे डेसिम-, डेसिमल पॉइंट में भी आ रहा है नंबर, तो ये क्या हो सकता है, कंटिन्यूस डेटा। ऐसे ही वेट ऑफ ऑब्जेक्ट, किसी ऑब्जेक्ट का वेट अगर देखना है तो ऑब्जेक्ट भी केजी, उसके बाद, आ, उसके बाद ग्राम में ऐसे हो सकता है, ऐसे हम कहते हैं एक के जी टू हंड्रेड ग्राम्स, तो ये भी आ सकता है, पॉइंट में हो गया डेटा। मतलब हम कहीं ना कहीं डेसिमल की तरफ जा रहे हैं। तो मेजरमेंट करना हो या फिर आपको स्केल करना हो, जैसे हम बोलते हैं टेम्परेचर ऑफ रूम, किसी रूम का टेम्परेचर, ये भी क्या होगा, हमेशा आपको कहीं ना कहीं पॉइंट में ही वैल्यू इसकी दिखती है। तो इस तरह के अगर कहीं पे स्केलिंग टाइप का या डेसिमल में मेजरमेंट स्केल में डेटा दिख रहा है तो ये सारे क्या होंगे, कंटिन्यूअस डेटा। अगर कहीं पे होल नंबर दिख रहा है या कैटेगरी दिख रहा है तो सारे क्या होंगे, डिस्क्रीट डेटा। तो होप सो आपको समझ में आ गया होगा। कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आप कीजिएगा, और भी बेटर से हम इसको बताने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो डिस्क्रीट डेटा समझ में आ गया। अब इसके बाद आता है डिस्क्रीट स्ट्रक्चर। तो इसी डिस्क्रीट डेटा के ऑर्गेनाइजेशन को ही हम क्या कहते हैं, डिस्क्रीट स्ट्रक्चर। इसे आप डेफिनेशन लिखना है, डेफिनेशन समझिएगा।
और इसको हम अभी डिफिनीशन देने के बाद दोनों का हम Syllabus को भी डिस्कस करेंगे, कौन कौन से टॉपिक हम यहाँ पे लेके आने जा रहे हैं, क्या शेड्यूलिंग है, कैसे कैसे हम आगे बढ़ेंगे, तो वो भी हम आपको आगे बताएंगे। तो discrete structure refers to the branch of computer science that deals with mathematical structure such as graph, set, sequence. ये कुछ टर्मिनोलॉजी है जो कि अभी आप Discrete Structure में पढ़ेंगे, जैसे सेट पढ़ेंगे, ग्राफ पढ़ेंगे, सीक्वेंस पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें आपकी किस में आएगा, Discrete Structure की कैटेगरी में आ सकता है। अगर इसका एप्लीकेशन देखें कहाँ कहाँ यूज होता है, तो जब आप कोई एल्गोरिथम डिजाइन करते हैं, आपने डेटा स्ट्रक्चर में डिजाइन करेंगे, एल्गोरिथम सब्जेक्ट में करेंगे, आप अलग अलग प्रोग्रामिंग जब करते हैं तो वहाँ पे एल्गोरिथम बनाते हैं, तो एल्गोरिथम यूज होगा इसका। डेटा स्ट्रक्चर जो सब्जेक्ट है आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं। क्रिप्टोग्राफी इतना सिक्योरिटी पर्पस यूज होता है, ये भी आप यहाँ भी यूज़ करते हैं इसका। नेटवर्क डिजाइन, जो कंप्यूटर नेटवर्क डिजाइन होता है वहाँ पे हम इसका यूज करते हैं Discrete Structure का। सेकेंड टॉपिक आता है आपका यहाँ पे theory of logic. Theory of logic से मतलब है कि सिंपली एक तो Discrete Structure तो है ही है, वहाँ पे logical point of view, logically उसको हम कैसे यूज करेंगे, तो जहाँ पे, और जाहिर सी बात है जब भी आप प्रोग्रामिंग करेंगे या कुछ डेवलपमेंट करेंगे तो आपके पास डेटा के साथ Logic तो होना चाहिए ना। Logic किस Logic से काम कर रहा है, तो लॉजिकल की भी जरूरत पड़ती है, तो Theory of Logic आ जाता है। Means theory of logic refer to the mathematical logic और सिंबॉलिक Logic, दो तरह से जाना जाता है, या तो उनको Mathematical Logic है या सिंबॉलिक Logic भी कहीं कहीं कह सकते हैं। That explore principle and method of reasoning, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि Theory of Logic का पहला क्या प्रिंसिपल क्या है कि principle and method of reasoning. जो रीजनिंग की तो यूज करते हैं, जैसे आप रीजनिंग mathematics में भी यूज करते हैं, कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रीजनिंग यूज करते हैं, तो वहाँ पे भी क्या कहीं ना कहीं कोई Logic आप लगाते हैं, लॉजिकल फॉर्म में ही रीजनिंग को सॉल्व करते हैं। इट इंक्लूड Propositional Logic या Predicate Logic, ये दो तरह का Logic है जो अभी हम Syllabus सब टॉपिक में आएंगे डिटेल में इसको कवर करेंगे। कुछ फॉर्मल proofs में भी इसकी जरूरत पड़ती है। एप्लीकेशन कहाँ कहाँ होगा इस Logic का, Theory of Logic का? सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब भी आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फील्ड में जाएंगे तो कहीं ना कहीं Theory of Logic आपको आना चाहिए, तभी ये कर पाएंगे। एआई में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आप कोई वर्क कर रहे हैं तो वहाँ पे, रीजनिंग में, सिमुलेशन में कुछ सिमुलेट कर रहे हैं कुछ चीज़ें, तो वहाँ पे भी इसकी जरूरत पड़ सकती है। ऐसे और भी बहुत सारे एरिया हैं जहाँ पे इंडिविजुअली कहीं ना कहीं Discrete Structure और Theory of Logic का हम यूज करते हैं। तो ये तो हो गया इंट्रोडक्टरी का क्लास हमारा, लेकिन हम जो Syllabus लेके आगे चलेंगे आपके एकेडमिक पर्पज से, वो Syllabus आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस टाइम यहाँ पे स्क्रीन पे भी आ रहा है Syllabus. यहाँ Syllabus में यूनिट वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, पाँच यूनिट का Syllabus है। अब इसमें अगर Syllabus में आप देखें, और ये Syllabus हमारे हाथ में भी है, सेम Syllabus हमारे हाथ में जो हम Syllabus लेके कंटिन्यू कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखिएगा बोर्ड पे जो यूनिट वन है, ध्यान दें यूनिट वन में दो टॉपिक है, Set Theory एंड relations और पोसेट एंड लैटिस। ये आपके यूनिट वन में है। इसके अंदर क्या क्या टॉपिक है वो भी यहाँ पे दिया हुआ, डिटेल में टॉपिक हम कवर करेंगे उसको। सेकेंड यूनिट में Functions एंड बुलियन अलजेब्रा है। Functions के बारे में देखेंगे क्या क्या है, बुलियन अलजेब्रा है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और समझने की बात है, जो डिस्क्रीट स्ट्रक्चर हमने बोला और Theory of Logic, यहाँ पे दो टॉपिक है तो Syllabus में ही दोनों से भी कवर होना चाहिए। तो जो पहला यूनिट के टॉपिक है दोनों, theory of set theory relation and poset lattice, ये दोनों बिलोंग करते हैं किसके, इस डिस्क्रीट स्ट्रक्चर से। ऐसे यूनिट वन में अगर आप देखें तो यहाँ पे Functions हैं और बुलियन अलजेब्रा है। Functions तो रिलेट करता है किससे, डिस्क्रीट स्ट्रक्चर से, लेकिन Boolean algebra theory of logic और इससे दोनों से रिलेट करता है, मतलब दोनों में आ जाता है Boolean algebra. Third unit completely theory of logic पे है, मतलब कि Theory of Logic क्या होता है, कैसे काम करता है, सारा चीज़ हम Theory of Logic का इसमें करेंगे। और फोर्थ यूनिट और फिफ्थ यूनिट जो अल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, ग्राफ और कम्बिनेट्रिक्स है, ये सारे सारे टॉपिक इसमें आते हैं डिस्क्रीट स्ट्रक्चर में। तो अगर Syllabus को हम समराइज करें तो यहाँ पे दो टॉपिक जो Theory of Logic है, ये तो कंप्लीटली Theory of Logic में डिपेंड कर बिलोंग कर रही है। बुलियन अलजेब्रा दोनों में आ जाते हैं और इसके अलावा जितने भी टॉपिक हैं वो सारे किस में आएंगे, डिस्क्रीट स्ट्रक्चर में। ठीक है, तो चलिए हम अब नेक्स्ट लेक्चर से हम चलेंगे एक एक टॉपिक को। सबसे पहले लेंगे फर्स्ट यूनिट का Set Theory, इसके बारे में डिटेल में आपके डिस्कस करेंगे। और इस सब्जेक्ट का कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे साथ लेक्चर वाइज आगे बढ़ सकते हैं। एक एक टॉपिक काफ़ी डिटेल में हम समझाते हुए चलेंगे। Thank you so much.